नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। जे आर एफ दो हज़ार इक्कीस की तैयारियों के अंतर्गत हम सगुण राम भक्ति पढ़ रहे हैं और ये सेकंड पार्ट है। इससे पहले हमने फर्स्ट पार्ट में जो राम भक्त कवि हैं प्रमुख, उनके बारे में discuss कर लिया था। आज हम राम भक्ति काव्यधारा के जो प्रमुख कवि हैं तुलसीदास, उनके बारे में पढ़ने जा रहे हैं और उनकी जो प्रमुख कृति है रामचरितमानस, उसके बारे में हम विस्तृत अध्ययन करेंगे। तो दोस्तों, एक महत्वपूर्ण चीज़ और है, अगर आप चाहते हैं कि ये वाला जो लेक्चर हम अभी डिलीवर करने जा रहे हैं इससे संबंधित जो महत्वपूर्ण प्रश्न बनने की संभावना रहती है उनको एक बार फिर से आप रिकलेक्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए हम अपना जो टेलीग्राम ग्रुप है उसमें एक क्विज़ तैयार करके लाते हैं आपके लिए, जिससे भी जितने भी प्रश्न इस वीडियो से बनेंगे या इस लेक्चर से बनेंगे वो हम सारे के सारे उसमें discuss करते हैं। अगर आप टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक दे दिया जाएगा। आप वहाँ पर जुड़कर अपने जो आपने वीडियो देखी होगी उसके जो प्रश्न हैं यहाँ से जो बनने की संभावना रहती है उनको एक बार फिर से देख सकते हैं कि आपने कितनी चीज़ें याद रखी हैं। तो चलिए दोस्तों, शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। यहाँ पर एक चीज़ है दोस्तों कि आजकल मैं आपके लिए जो पी डी एफ ही लेके आ रहा हूँ, क्योंकि किसी कारणवश मैं आपके लिए स्लाइड्स नहीं बना पा रहा हूँ, इसलिए मैं अपने जो हैंड रिटन नोट्स हैं उनकी ही पी डी एफ आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ पढ़ने के लिए। तो यहाँ पर हम तुलसीदास के बारे में आज पढ़ रहे हैं। देखिए, तुलसीदास पंद्रह सौ बत्तीस में इनका जन्म माना जाता है और सोलह सौ तेईस में इनकी मृत्यु मानी जाती है। ठीक है, और राम भक्ति काव्यधारा में जो सगुण काव्यधारा है उसके ये प्रमुख कवि माने जाते हैं और इन्हीं के आधार पर ही जो हिंदी साहित्य का जो भक्ति काल है, देखिए जो चार प्रमुख स्तंभ हैं वो जो मैं हमेशा कहता रहता हूँ, इन्हीं के आधार पर हिंदी साहित्य के इतिहास में भक्ति काल को जो है स्वर्णयुग कहा जाता है। ठीक है, और सबसे बड़े लोकनायक भी तुलसीदास को माना जाता है। तो ये कुछ एक चीज़ें हैं जो तुलसीदास के बारे में ज़रूरी है जानना। अब देखिए, तुलसीदास को रामानंद की शिष्य परंपरा में माना जाता है। तो यहाँ पर मेनली मैंने तीन नाम ही रखे हैं, दो नाम ही रखे हैं, रामानंद और नरहर्यानंद, उसके बाद तुलसीदास। हालांकि इनका क्रम आपको अच्छे तरीके से पता होना चाहिए कि सबसे पहले कौन थे इसमें से, राघवानंद, राघवानंद के आगे रामानंद हुए, रामानंद के नरहर्यानंद, नरहर्यानंद के बाद फिर तुलसीदास। ठीक है, तो ये इसका सही क्रम है। नेक्स्ट है देखिए, इनके जो माता पिता हैं वो आत्माराम दुबे और हुलसी हैं। इनकी जो पत्नी है वो रत्नावली है। ठीक है ना। और अगर हम तुलसी के बचपन के नाम की बात करें तो इनके बचपन का जो नाम क्या है, देखिए रामबोला नाम है इनका बचपन का, है ना। तो कई बार परीक्षा में इस तरीके से प्रश्न, हालांकि यूजीसी नेट की परीक्षा में बहुत कम पूछे जाते हैं इस तरीके के प्रश्न, लेकिन हिंदी से संबंधित अगर हम दूसरी परीक्षा देने जाते हैं तो वहाँ पर ये प्रश्न बनने की संभावना भी रहती है। तो इन चीज़ों के बारे में थोड़ी सी जानकारी होना ज़रूरी है। यूजीसी नेट की परीक्षा के लिए जो ज़रूरी है देखिए वो है आपका इनका जो शिष्य परंपरा के जो क्रम है वो सही में आपको रखने को लगाने को आ सकता है। ठीक है, तो आपको ये याद रखना है। नेक्स्ट है देखिए, जन्म को जो आधार मानने वाले ग्रंथ कौन कौन से हैं। तो आप देखते हैं जितने भी प्राचीन कवि हुए हैं, चाहे कबीर हुए, तुलसी हुए, सूर हुए, या कुछ और हैं, तो उनके जन्म स्थान या जन्म वर्ष के बारे में अलग अलग मत हैं सबके। तो तुलसीदास के जन्म के आधार जन्म को आधार मानने के लिए जो प्रमुख ग्रंथ माने जाते हैं देखिए वो हैं आपके दो प्रमुख ग्रंथ हैं, मूल गोसाई चरित और आपका तुलसी चरित। तो ये दो ग्रंथ आपने याद रखने हैं। इनके रचनाकार कौन है देखिए, अगर हम गोसाई चरित की बात करें तो इसके जो रचनाकार हैं देखिए वो है वेणी माधव दास। और ये परीक्षा में बहुत बार पूछा जाता है कि ये कौन, इनकी कृति कौन सी है या किसकी कृति गोसाई चरित है। ठीक है, दूसरी कृति है देखिए रघुवर दास की जो है तुलसी चरित। तो इन दो नामों को आपने याद रख लेना है, इनकी रचनाओं को भी। ठीक है, इन ग्रंथों में तुलसीदास का जो जीवन वृत्त बताया गया है देखिए उसके अनुसार तुलसी का जो जन्म बताया जाता है वो चौदह सौ संतानवे ईस्वी में हुआ था। हालांकि सर्वमान्य जो मत है वो कहता है कि तुलसीदास का जन्म कब हुआ था, पंद्रह सौ बत्तीस ईस्वी में हुआ था। लेकिन जो गोसाई चरित और तुलसी चरित है देखिए उनके आधार पर तुलसी का जन्म कब माना जाता है, चौदह सौ सत्तानवे ईस्वी में। हालांकि प्रमुख जो ग्रंथ हैं, आधार ग्रंथ भी ये दो ही माने जाते हैं, लेकिन ये दो ही इसका जो जन्म वर्ष है वो अलग बता देते हैं। इसके अलावा देखिए जो और ग्रंथ हैं वो है शिव सिंह सेंगर का शिव सिंह सरोज। तो ये मानते हैं कि तुलसी का जो जन्म वर्ष है देखिए वो पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी इसमें बताया गया है शिव सिंह सेंगर के द्वारा। ठीक है, तुलसी की जन्मतिथि का निश्चय करने के लिए विद्वानों ने उपर्युक्त ग्रंथों के अलावा तुलसी प्रकाश, गौतम चंद्रिका, घट रामायण आदि का आधार भी ग्रहण किया है। तो देखिए दो रचनाएं तो हमने पहले बता दी, गोसाई चरित और आपका रामचरित। ठीक है, क्या था वो दूसरा, एक बार फिर से देख लेते हैं। देखिए तुलसी चरित, सॉरी, ठीक है, इन दो को आधार माना जाता है। लेकिन इसके अलावा शिव सिंह सेंगर का शिव सिंह सरोज भी है जिसमें पंद्रह सौ छब्बीस बताया गया है। और अन्य जो ग्रंथ हैं देखिए तुलसी प्रकाश, गौतम चंद्रिका और घट रामायण। कई बार यूजीसी नेट की परीक्षा में इस तरीके से प्रश्न पूछा जाता है कि कौन सी रचना तुलसीदास के जीवन या तुलसीदास के जन्म वर्ष को मानने के लिए आधार मानी जाती है या नहीं मानी जाती है। तो ठीक है, तो ये रचनाएं भी आपने याद रखनी है। दो तो आपकी प्रमुख हैं, लेकिन गौण क्या करते हैं हम कि वो छोड़ देते हैं, उनको याद रखना ज़्यादा ज़रूरी होता है यूजीसी नेट की परीक्षा के लिए। तो यहाँ पर देखिए अन्य जो ग्रंथ हैं आधार जो मानते हैं माने जाते हैं देखिए वो है गौतम चंद्रिका, तुलसी प्रकाश और घट रामायण। तो इस इनका आधार भी ग्रहण किया गया है तुलसी के जन्म वर्ष के लिए। और घट रामायण के अनुसार ही जो तुलसीदास का जन्म पंद्रह सौ बत्तीस बताया गया है देखिए, है ना, तो हो सकता है ये प्रश्न बनने की संभावना रहे कि किस ग्रंथ के आधार पर तुलसीदास का जो जन्म है वो पंद्रह सौ बत्तीस ठहरता है। ठीक है, तो वो है देखिए घट रामायण। ठीक है ना। नेक्स्ट है देखिए जो लोग मानते हैं कि उनका पंद्रह सौ बत्तीस में जन्म हुआ है वो कौन कौन से प्रमुख हैं, उसमें देखिए जॉर्ज ग्रियर्सन है, माता प्रसाद गुप्त हैं और पंडित राम गुलाम द्विवेदी भी भी इसमें शामिल हैं। तो ये तीन नाम भी आपने याद रख लेने हैं कि इन्होंने भी क्या माना है कि इनका जन्म कब हुआ था, पंद्रह सौ बत्तीस ईस्वी में हुआ था। तो अलग अलग मत देखते हैं आप कि इनके जन्म वर्ष के बारे में ही अलग अलग विद्वानों के अलग अलग मत हैं और यही मतभेद किसमें हमने देखने को मिलते हैं, इनके जन्म स्थान से रिलेटेड भी देखने को मिलते हैं। तो दो जो प्रमुख स्थान है देखिए ये भी माने जाते हैं, जा सकते हैं, पूछा जा सकता है कि कौन जो प्रमुख स्थान तुलसी के जन्म स्थान को लेकर केंद्र में रखे जाते हैं। तो वो है देखिए आपका आपका सोरा है, जबकि दूसरा आपका राजापुर है। सोरों को जो प्रमुख कवि हैं या प्रमुख जो विद्वान है मानते हैं कि इनका जन्म स्थान है, वो देखिए कौन से हैं, हजारी प्रसाद द्विवेदी। और नीचे मैंने लिख दिया है देखिए जी जी, जी जी का मतलब है गणपति चंद्र गुप्त, जो बड़े नाम हैं। ये दो क्या मानते हैं कि इनका जन्म स्थान कहाँ पर हुआ है, जन्म स्थान है सोरों में। जबकि शुक्ल, शिव सिंह सेंगर और गुलाम राम गुलाम द्विवेदी ये क्या मानते हैं कि इनका जन्म स्थान कहाँ पर है, राजापुर में है। तो ये वाले जो अन्य सोरों और राजापुर को मानने वाले जो विद्वान हैं वो आपको सरस्वती पांडे और गोविंद पांडे की पुस्तक में मिल जाएगा। वहाँ से आप इनको अच्छे से तरीके से देख सकते हैं कि इनके अलावा किन किन विद्वानों ने इनका जन्म स्थान कहाँ कहाँ बताया है। मेनली आपने दो जगहें याद रखनी है, सोरों और राजापुर, है ना। तो ये हैं जो माने जाते हैं इनके जन्म स्थान। तो ये तो होगी तुलसीदास के जन्म और जन्म स्थान के बारे में कि कब इनका जन्म वर्ष है, कौन इनके गुरु रहे हैं, ये सारी चीज़ें हमने पढ़ ली। इनके माता पिता कौन थे और इनकी पत्नी का नाम क्या था और इनका बचपन का नाम क्या था। अब हम देख लेते हैं कि तुलसीदास का जो रचना संसार है उसके बारे में जान लेते हैं कि तुलसीदास ने यूँ तो बहुत सारी रचनाएं रची हैं, लेकिन प्रमुखता से इनके जो बारह ग्रंथ माने जाते हैं जो प्रमाणिक हैं, ठीक है। तो ये संख्या भी आपने याद रखनी है कि कितने ग्रंथ इनके प्रमाणिक माने जाते हैं, बारह ग्रंथ माने जाते हैं। और इनमें छोटे ग्रंथ जो इन्होंने सात लिखे हैं, जबकि बड़े ग्रंथ इन्होंने कम लिखे हैं, पाँच ही लिखे हैं, ठीक है। तो हो सकता है इस तरीके से भी प्रश्न बने कि कितने ग्रंथ छोटे हैं कितने बड़े हैं, वो भी आपको याद होना चाहिए, ठीक है। तुलसीदास ने अपनी रचनाओं के लिए दो प्रमुख भाषाओं का चयन किया है, ब्रजभाषा और अवधी। तो मेनली यहाँ से प्रश्न इस तरीके से ही पूछा जाता है कि तुलसीदास की जो है रचना आपको दे दी जाती है कि उसकी भाषा क्या है। कई बार परीक्षा में ये प्रश्न पूछे गए हैं, कई बार मिलान के लिए पूछा जाता है यूजीसी नेट की परीक्षा में, ठीक है। ये तो होगी इनकी रचनाओं के बारे में बात कि कौन सी इनकी रचनाएं हैं, कितनी रचनाएं हैं, बारह रचनाएं हैं। और उनमें से सबसे जो प्रमुख रचना है देखिए वो है रामचरितमानस, और यही तुलसीदास की प्रसिद्धि का आधार ग्रंथ भी माना जाता है, ठीक है। तो ये तो हो गई रचनाओं की बात। अगर हम बात करें इनकी जो भाषा है देखिए क्या क्या है। देखिए इनको याद करने की एक छोटी सी ट्रिक है। देखिए आप देख रहे हैं एक साइड मैंने लिख दिया है ब्रज भाषा की रचनाएं, दूसरी तरफ लिखा है अवधी की रचनाएं। अगर हम ब्रज भाषा की रचनाओं को पढ़ेंगे, देखिए वैराग्य संदीपनी लास्ट में ई की मात्रा आ रही है, ठीक है ना। कृष्ण गीतावली लास्ट में ई आ रहा है, ठीक है। फिर गीतावली है, लास्ट में ई आ रहा है। विनय पत्रिका को हम थोड़ी देर के लिए साइड रख देंगे। फिर नीचे दोहावली और कवितावली, लास्ट में इनमें भी क्या आ रहा है, ई आ रहा है। ई का मतलब है जो शब्द, ऐसे शब्द जिनका जो समापन किससे होता है, ई से होता है, उन्हें कहते हैं हम इकारांत, है ना। तो मैक्सिमम जो शब्द हैं देखिए वो कैसे हैं, इकारांत हैं। इकारांत समझते हैं ना कि लास्ट में यहाँ पर ई ध्वनि उच्चारित हो रही हो। तो जो भी इनकी इकारांत से संबंधित रचनाएं हैं देखिए वो सारी की सारी क्या हैं आपकी ब्रजभाषा की रचनाएं हैं। इनको याद रखने की सिंपल ट्रिक यही है, पूरी रचना याद रख लो, उसका लास्ट में देखो कि किस तरीके की आवाज़ आ रही है, तो इकारांत हो गया। विनय पत्रिका को आप पत्री तक पढ़िएगा, लास्ट में ई आपको मिल जाएगा, ठीक है।
तो इस तरीके से आपने इनको याद रखना है कि ये क्या है, इकारांत वाली हैं और ये ब्रजभाषा के अंतर्गत आती हैं। फिर आती है देखिए अवधि की रचनाएं। अवधि में आपको हर एक रचना के अंत में क्या मिलेगा, अ मिलेगा, है ना। तो अधिकतर जो रचनाएं हैं इनकी अकारांत की हैं। देखिए रामाज्ञा प्रश्न, न में अ छुपा हुआ है, ठीक है। रामलला नहच्चू को आप थोड़ी देर के लिए साइड में रख दीजिए, तो इसमें भी एक अपवाद है, जैसे पीछे कौन था, विनय पत्रिका अपवाद था, ठीक है। नेक्स्ट देखिए जानकी मंगल लास्ट में अ है, रामचरितमानस लास्ट में अ है, पार्वती मंगल अ है, बरबे रामायण में भी नौ में क्या है, अ है। तो मतलब कहने का अभिप्राय देखिए क्या है, अ से अवधि आपने याद रखना है यहाँ पर सिंपली, ठीक है। मतलब जो अकारांत हैं जो रचनाओं का नाम, वो क्या है आपकी अवधि की रचनाएं हैं, और दूसरी जो रचनाएं हैं देखिए वो किसकी हैं, वो आपकी ब्रजभाषा की रचनाएं हैं। तो देखिए यहाँ पर जो भी इनके रचना वर्ष लिखे गए हैं ये आपको सरस्वती पांडे और गोविंद पांडे की पुस्तक में अच्छे से दिए हुए हैं और उदय भानु सिंह के द्वारा ये बताया गया है, ठीक है। तो ये इस तरीके से आपने इनको याद रख लेना है, ठीक है। बहुत सिंपल है ये, आपको एक बार देखने में ऐसा लगता है कि बारह रचनाएं हैं, कैसे याद रखें कि किसकी भाषा क्या है। अगर आप इस तरीके से याद रखेंगे तो बहुत सरल हो जाएगा ये समझना, ठीक है। फिर आता है देखिए इनकी जो रचनाएं हैं इनके अलग अलग प्रकार हैं, कोई प्रबंध काव्य है, कोई मुक्तक है या फिर गीति काव्य है। तो इनको आप इस तरीके से याद रख सकते हैं। देखिए इनके जो मुक्तक हैं वो कितने हैं, पांच हैं। जो मुक्तक काव्य देखिए कौन कौन से हैं, वैराग्य संदीपनी, और ये इनका पहला ग्रंथ भी माना जाता है। हालांकि कुछ एक विद्वान किसको मानते हैं, जो रामलला नहच्चू को मानते हैं, ठीक है, अधिकांश विद्वान उसको ही मानते हैं, लेकिन जो वैराग्य संदीपनी है देखिए वो इनका प्रथम ग्रंथ माना जाता है, ठीक है। फिर रामाज्ञा प्रश्न है, ये भी किस में आता है आपका, मुक्तक में आता है। दोहावली ये भी मुक्तक है, बरवे रामायण और कवितावली। तो ये जो पांच रचनाएं हैं इनकी देखिए ये किसके अंतर्गत आती हैं, मुक्तक, ठीक है। फिर गीति काव्य, तो गीति काव्य देखिए गीतावली, कृष्ण गीतावली, दो तो इसमें क्या है, गीतावली ही है। तो आपने गीति काव्य को याद रखने का तरीका क्या अपनाना है कि जिसमें भी गीता लगा है वो क्या है, गीति काव्य है, और लास्ट में विनय पत्रिका इनके साथ आ जाएगी, ठीक है। तो इसको भी आपने याद रख लेना है। गीति काव्य इनके तीन हैं, कृष्ण गीतावली, गीतावली और विनय पत्रिका, ठीक है। अब आती है प्रबंध काव्य या महाकाव्य की, तो ये देखिए कौन कौन से हैं, रामलला नहच्छु, जानकी मंगल, पार्वती मंगल और रामचरित मानस, ठीक है। तो ये इनके क्या हैं, प्रबंध काव्य हैं, ठीक है। ये पूरी बात हो गई। अब हम पढ़ लेते हैं देखिए आगे कि तुलसी की जो प्रसिद्धि का आधार ग्रंथ है वो हमने पहले भी बात कर ली थी कि ये रामचरित मानस है। इनकी जो प्रमुख रचनाएं थी वो हमने देख ली कि किनसा किसका कैसा रूप है, ठीक है ना। रामचरितमानस के बारे में देखिए क्या कहा जाता है कि इसकी जो इन्होंने रचना की थी वो कब कर दी थी, युवा काल में ही इनको रचा गया था इस रचना को। और इसकी रचना में तुलसीदास को लगभग दो वर्ष सात महीने और छब्बीस दिन का समय लगा था। हो सकता है परीक्षा में ये भी पूछा जाए, हालांकि मैक्सिमम लोगों को ये चीज़ पता होगी, है ना। यह रचना देखिए कितने कांडों में विभक्त है, सात कांड हैं इसमें, और कई बार इनका क्रम भी पूछा जाता है यूजीसी नेट की परीक्षा में। ठीक है, सबसे पहले आता है देखिए बालकांड, उसके बाद अयोध्या कांड, अरण्य कांड, किष्किंधा, सुंदर और लंका कांड। लास्ट में आता है आपका उत्तरकांड। ठीक है, तो इन सात कांडों में ये क्या है, विभक्त है, बांटा गया है इसको। और मैक्सिमम आप देखेंगे जितनी भी तुलसीदास की जो कृतियां हैं उनमें से अधिकतर में कितने हैं, या किसी में सात कांड हैं या फिर सात सर्ग हैं। ठीक है, अगर हम रामचरितमानस के अयोध्या कांड की बात करें तो इसको क्या कहा जाता है, देखिए मानस का हृदय स्थल कहा जाता है। तो ये प्रश्न बनने की भी संभावना रहती है कि रामचरितमानस का हृदय स्थल किस कांड को कहा जाता है, तो यह है अयोध्या कांड। ठीक है, अगर हम बात करें उत्तरकांड की तो इसका ये अंतिम कांड है या फिर सातवां कांड भी इसको कहते हैं, सातवां सोपान भी इसको कहा जाता है। ठीक है, इसमें तुलसीदास की विचारधारा मुख्य रूप से मुखरित हुई है। तो ये वाला प्रश्न भी बन सकता है कि किस कांड में तुलसीदास की विचारधारा मुखरित हुई है, तो ये है देखिए आपका उत्तरकांड, आखिरी जो है, है ना। इसे संपूर्ण मानस की फलश्रुति भी कहा जाता है। तो ये वाली पंक्ति भी अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है, परीक्षा में पूछी जा सकती है कि किसे रामचरितमानस का संपूर्ण फलश्रुति कहा जाता है। तो यह आपका देखिए उत्तरकांड। ठीक है, और नेक्स्ट है देखिए, तुलसी के राम ब्रह्म भी हैं और मानव भी, परंतु साथ में भी कहते हैं कि राम लीला कर रहे हैं, इन्हें सचमुच मनुष्य ना समझें। तो देखिए तुलसी के जो राम हैं वो दोनों रूप हैं, सगुण भी निर, और निर्गुण भी, या यूं कहें तुलसी के जो राम हैं वो ईश्वर भी हैं और वो एक साधारण मानव भी हैं। ठीक है ना, तो ये चीज़ क्या है, ये तुलसी कहते हैं। और कई बार वो बीच में ऐसा भी कहते हैं कि उनको हम साधारण मनुष्य मनुष्य ही ना समझें। ठीक है, आगे देखिए ये चीज़ इसलिए यहाँ पर लिखी इसलिए लिखी गई है क्योंकि ब्रह्म और मानव की जो सहस्थिति को स्पष्ट करने के लिए तुलसी ने मानस के प्रारंभ में ही पार्वती द्वारा शंकर से प्रश्न कर दिया है और रामचरितमानस की जो संपूर्ण कथा है ये शंकर ने पार्वती को इस शंका के निवारणार्थ सुनाई है। तो यहाँ से ये जो अंडरलाइन किया है देखिए मैंने कि शंकर ने पार्वती को सुनाई सबसे पहले मानस। ठीक है ना, कई बार ये परीक्षा में पूछा जाता है। अभी यूजीसी नेट की तो नहीं, एचपी सेट में ये प्रश्न पूछा गया था कि सबसे पहले जो है रामचरितमानस किसने सुनाई थी, तो ये भगवान शिव ने पार्वती को सुनाई थी। ठीक है, और यही बात तुलसीदास ने कहीं कहाँ पर कही है, अपने रामचरितमानस के प्रारंभ में ही कह दी है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिखा भी है कि इस स्थिति को स्पष्ट करने के लिए तुलसी ने मानस के प्रारंभ में किसके द्वारा कलवाई है ये बात, शिव और पार्वती के संवाद से। ठीक है, तो ये भी महत्वपूर्ण पंक्ति है। नेक्स्ट देखिए, रामचरितमानस की रचना तुलसी ने स्वांत सुखाय के साथ साथ लोकहित और लोकमंगल के लिए की है। इसी के चलते शुक्ल ने इसे लोकमंगल की साधनावस्था कहा है। तो ये वाली पंक्ति भी महत्वपूर्ण है, लोकमंगल की साधनावस्था किसको कहा गया है, रामचरितमानस के रचना को। ठीक है, तो ये है। उसके बाद देखिए रामचरितमानस का जो उत्तरकांड है ये हमारे पाठ्यक्रम में भी शामिल है और इसके संबंध में तुलसीदास में क्या कहते हैं कि इसमें इन्होंने कलयुग का वर्णन किया है, या आप देखेंगे कहीं पर देखेंगे कलिकाल का वर्णन किया है, मतलब एक ही चीज़ है वो कि इसमें क्या है, कलयुग का वर्णन विशेष रूप से किया गया है। तो देखिए वो कलयुग में क्या कहते हैं कि दरिद्रता हो गए, रोग, अज्ञान, काम वासना इत्यादि, ये सारी चीज़ें क्या होगी उसमें होंगी कलयुग में। इन्होंने इस तरीके का इसमें वर्णन किया हुआ है और बहुत मार्मिक वर्णन इसमें देखने को मिलता है। ये हम विस्तार से पढ़ेंगे जब हम रामचरितमानस का जो उत्तरकांड है पाठ्यक्रम में जो शामिल है, उस पांचवी इकाई है हमारी, वहाँ पर हम इसको विस्तार से देखेंगे। नेक्स्ट देखिए तुलसीदास ने राम को गरीब निवाज और पेट की आग बुझाने वाला कवि कहा है। तो ये बात तुलसीदास ने किसके संबंध में कही है? देखिए राम के संबंध में कही है। दो चीज़ें हैं ये, आपने एक प्रश्न जो है देखना किस तरीके से बनने की संभावना हो सकती है। राम को गरीब निवाज और पेट की आग बुझाने वाला किसने कहा है? तो यह है तुलसीदास। या फिर ये पूछा जा सकता है कि गरीब निवाज और पेट की आग को बुझाने वाला किसको कहा जाता है? वो है राम को। या किसने कहा जाता है आ, कहा है वो है तुलसीदास। दो चीज़ें याद रखनी है, ठीक है। ये तो हो गई बात जो रामचरितमानस थी उसके बारे में, उसको रचने में कितना समय लगा है ना, उसमें कितने कांड हैं और किस कांड में क्या क्या चीज़ें वर्णित हैं। दो प्रमुख हैं वो मैंने आपको बता दिए हैं। ज़्यादातर आपने फोकस करना है उत्तरकांड को, उत्तरकांड में इन्होंने बहुत सारी चीज़ें बताई हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए इनकी जो अन्य रचनाएं हैं उनके संबंध में जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं वो मैं आपको डिस, डिस्कस करवा रहा हूँ। अधिकतर चीज़ें आपको कहाँ पर मिल जाएंगी, जो अन्य जो पुस्तकें हैं देखिए, चाहे आप हेल्प बुक ले लो चाहे आप दूसरी बुक्स देख लो, तुलसीदास के बारे में आपको बहुत सारी जानकारी मिल जाएगी। यहाँ पर हम देख रहे हैं तुलसीदास की जो प्रथम रचना है वो वैराग्य संदीपनी है, ये मैंने आपको पहले भी बता दिया था। और अंतिम रचना इनकी जो है कवितावली को माना जाता है। कवितावली में ही क्या है, उसका जो परिशिष्ट है वो हनुमान बाहुक के नाम से लिखा गया है और वो उन्होंने किसकी पीड़ा के लिए लिखा था ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, ठीक है, पीड़ा के निवारण के लिए लिखा था, ठीक है ना। नेक्स्ट देखिए, परंतु अधिकांश विद्वान रामलला नहचू को प्रथम मानते हैं। ये भी मैंने आपको पहले बता दिया था कि प्रथम इनकी कौन सी है, वैराग्य संदीपनी है, लेकिन अधिकतर विद्वान ये मानते हैं कि रामलला नहचू जो है वो प्रथम है, ठीक है। और रामलला नहचू में देखिए क्या है, इसमें आपकी जो बीस सोहर छंद है है ना रामलला नहचू में, और ये अवधि भाषा की रचना है, ये हमने पहले भी डिस्कस कर लिया था, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, वैराग्य संदीपनी को तुलसी ने अखिल ज्ञान का सार कहा है। तो वैराग्य संदीपनी जो पहली रचना मानी जाती है उसको क्या कहा जाता है, अखिल ज्ञान का सार। तो ये बात स्वयं तुलसीदास ने कही है। हो सकता है ये वाला प्रश्न भी पूछ लिया जाए, इसलिए इसको भी आपने नोट डाउन कर लेना है। इस रचना में चौंसठ दोहे, दो सोरठे और चौदह चौपाइयाँ हैं। यह चार भागों में विभाजित है और ये चार भाग निम्नलिखित हैं। तो ये बहुत महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, इनको परीक्षा में पूछे जाने की संभावना बनती है इनकी, ठीक है ना। ये चार भाग देखिए कौन कौन से, मंगलाचरण और वस्तु संकेत, संत स्वभाव का वर्णन, संत महिमा वर्णन, या फिर आखिर में जो है शांति वर्णन। तो कई बार इनको क्रम वाइज लगाने को कहा जा सकता है, है ना, इसलिए आपने इनको याद रख लेना है।
नेक्स्ट देखिए रामाज्ञा प्रश्न, तो ये एक ज्योतिष ग्रंथ है। इसमें सात सर्ग हैं, प्रत्येक सात सर्ग में सात कोष्ठक और प्रत्येक कोष्ठक में सात दोहे हैं। रामाज्ञा प्रश्न की रचना तुलसी ने महज छह घंटे में की थी। तो देखिए रामाज्ञा प्रश्न के बारे में सबसे पहली बात तो यह है कि ज्योतिष ग्रंथ है, सात सर्ग हैं, सात सर्ग में सात कोष्ठक और कोष्ठक में सात दोहे। ठीक है, इसमें आपने सिंपली या सात सात याद रखना है रामाज्ञा प्रश्न में। और रचना एक सात में से एक घटा दिया तो कितने रह गए, छः घंटे में की थी महज। ठीक है, तो यहाँ से हमें पता चल पता चलता है कि जो तुलसीदास थे वो कितने समर्थ कवि हैं कि छः घंटे में ही इतनी जो शानदार रचना रच सकते थे। ठीक है, नेक्स्ट देखिए रहीम के बरवे नायिका भेद से प्रभावित होकर तुलसी ने बरवे रामायण की रचना की थी। ठीक है, और आखिर में ये कहते हैं कि जो तुलसीदास हुए हैं उन्होंने देखिए नायिका भेद से प्रभावित हुए थे। ये किसकी, जो रहीम अब्दुल रहीम खाने खाना थे। ठीक है, तो ये इनके जो परम मित्र माने जाते हैं, कौन, रहीम खाने खाना। फिर इसके अलावा जो टोडरमल और नाभादास हैं वो भी इनके स्नेही मित्रों में माने जाते हैं तुलसीदास के। ठीक है ना। नेक्स्ट देखिए आखिरी चीज़ जो आज हम discuss करने जा रहे हैं वो है पार्वती मंगल। तो इसका जो आधार ग्रंथ है देखिए वो है कुमार संभव। ठीक है, तो कुमार संभव किसकी रचना है ये भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। और इस रचना में इन्होंने पार्वती मंगल में इन्होंने शिव और पार्वती के विवाह का वर्णन किया है। इसके अलावा जो जो चीज़ें इनकी रचनाओं में बचती हैं वो आप गोविंद पांडे और सरस्वती पांडे की पुस्तक में देख सकते हैं, वहाँ पर विस्तार से इन चीज़ों को दिया है। I hope कि आप सब लोगों के पास वो वाली पुस्तक होगी, अगर नहीं है तो आप वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। इनकी जो प्रमुख चीज़ें हैं या प्रमुख विद्वान इनके बारे में क्या कहते हैं तुलसीदास के बारे में, वो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न बनता है। उसके बारे में हम अगले लेक्चर लेक्चर में विस्तार से बात करेंगे कि किस विद्वान ने तुलसीदास के बारे में क्या क्या चीज़ें कही हैं और अन्य जो महत्वपूर्ण तथ्य बच जाते हैं तुलसी के संबंध में वो भी हम discuss करेंगे आने वाले लेक्चर में। फिलहाल आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। शुक्रिया, जय हिंद।